नमस्ते, आज हम बात करेंगे indicators के ऊपर। तो indicators है क्या? इसका नाम से ही पता चलता है ये कुछ ना कुछ इंडिकेट्स करती है। जैसे कार में हमारा इंडिकेटर होता है लेफ्ट टर्न के लिए, राइट टर्न के लिए। कार से मुझे याद आया, एक बार क्या हुआ था, मैं एक लेफ्ट टर्न लेने वाली थी और मैंने लेफ्ट इंडिकेटर में ना ऑन किया था, लेकिन एक होंडा एक्टिवा सडनली पीछे से आके मेरे कार को धक्का मारा क्योंकि उसको जल्दी निकलना था। तो फिर आप मुझे बताइए, ये indicators तो मुझे हेल्प नहीं किया, तो मुझे नेक्स्ट टाइम कार में लेफ्ट या राइट टर्न के लिए इंडिकेटर लगाना चाहिए या नहीं? मैं ये एक्सीडेंट अवॉइड भी कर सकती थी विदाउट इवन यूजिंग इंडिकेटर। मुझे क्या करना चाहिए था? मुझे रियर व्यू मिरर से पीछे का देखना चाहिए था कि कौन सा गाड़ी आ रही है, होंडा एक्टिवा आ रही है, वो कितना स्पीड में आ रही है, वो कैलकुलेट करके मुझे स्टॉप करना चाहिए था और वो चले जाने के बाद ही मुझे जाना चाहिए था। लेकिन फिर भी मैं प्रेफर करूंगी लेफ्ट इंडिकेटर यूज करने के लिए। तो फिर आप ही मुझे बताइए, मुझे क्या करना चाहिए नेक्स्ट टाइम? मुझे स्टॉप करके देखना चाहिए कौन आ रहा है, कितना स्पीड में आ रहा है, या फिर मुझे इंडिकेटर ऑन करना चाहिए? प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए। रोड में एक ट्रैफिक रूल है, आपको हमेशा indicators दिखाना होगा, लेकिन stock market में कोई रूल नहीं है। You can use और not use an indicator, there is no offence. तो कोई भी इंडिकेटर यूज करने से पहले चलिए देखते हैं कि वो इन्वेंटेड क्यों किया गया था। Moving average जो एक कॉमनली यूज्ड इंडिकेटर है, वो इन्वेंट किए थे आर एच हुकर ने। वो एक स्टैटिस्टिशियन थे और उन्होंने ये इन्वेंट किया था रॉकेट ट्रैकिंग और सबमरीन ट्रैकिंग के लिए, लेकिन वो धीरे-धीरे फाइनेंशियल मार्केट में यूज में आ गया। तो moving average का मेन पर्पस है ट्रेंड डिटरमाइन करने के लिए। ये हमें दिखाता है कि प्राइस ऊपर जा रहा है या फिर नीचे आ रहा है। तो moving average को हटा के चलिए देखते हैं कि ट्रेंड को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं या फिर नहीं। हम जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे प्राइस का इधर हाई था, यहाँ पे लो था, यहाँ पे हाई था, यहाँ पे लो था, तो लोअर लोज प्राइस बनाया, लोअर हाइज भी बनाया, फिर यहाँ पे ऊपर गया, फिर ये ब्रेक करेगा तो फिर न्यू लो बनेगा। तो फिर देख सकते हैं हम लोग आइडेंटिफाई चार्ट में कर तो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि moving average हटा के हम लोग आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। अब देखते हैं moving average देके आइडेंटिफाई कर सकते हैं या फिर नहीं। अब देखिए लास्ट टाइम मैंने कितना टाइम लिया था वो फाइंड आउट करने के लिए कि प्राइस लोअर हाइज और लोअर लोज बना रहा है या फिर नहीं, लेकिन अभी एक moving average देख के आप फाइंड आउट कर सकते हो प्राइस नीचे जा रहा है या फिर ऊपर। ये तो नीचे की तरफ है तो प्राइस का डाउन ट्रेंड है। तो ये कितना सिंपल हो गया, हमारा लाइफ इजी बन गया। एक moving average लगा लो और देख लो कि प्राइस नीचे जा रहा है या फिर ऊपर। तो फिर इंडिकेटर का पर्पस क्या है? विदाउट इंडिकेटर भी हमें समझ में आ रहा है कि price is in in a down trend, but अगर इंडिकेटर हम लगाते हैं तो फिर कितना जल्दी ये समझ में आता है। तो अगर कोई बहुत एक्सपीरियंस्ड है तो वो indicators का लेस सपोर्ट लेके भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकता है। लेकिन आप अगर इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है तो indicators आपको एक सपोर्ट देगा प्राइस एक्शन देखने में। तो आपको ये सपोर्ट चाहिए या फिर नहीं सपोर्ट चाहिए वो आपके ऊपर है। अभी देखते हैं और एक बहुत पॉपुलर इंडिकेटर, वो है RSI. RSI इन्वेंट किया था मिस्टर वाइल्डर ने इन 1978। तो ये एक मोमेंटम ऑसिलेटर है। ये प्राइस का वेलोसिटी और मैग्नीट्यूड को डिटरमाइन करता है कि प्राइस कितनी जल्दी ऊपर जा रहा है या फिर कितना जल्दी नीचे आ रहा है। तो इसका जो मेन यूज है वो है ओवरबॉट और ओवरसोल्ड के लिए, और एक यूज है डाइवर्जेंस के लिए। लेकिन ये RSI हम यूज कर सकते हैं in a trending market also. तो ये जो यूज है indicators का वो आप बहुत तरीके से कर सकते हो। वो डिटरमाइन करेगा आपका वो इंडिकेटर में कितना एक्सपीरियंस है। वो इंडि-, वो एक्सपीरियंस तभी आएगा जब आप हर दिन day in day out market को स्टडी करोगे, सेम indicators को यूज करोगे, तो तभी एक इंडिकेटर के ऊपर आपको पूरा कंट्रोल आएगा। RSI एक प्राइस का एवरेज गेन्स और एवरेज लॉस मेजर करता है और बताता है कि प्राइस का वीकनेस और स्ट्रेंथ कितना है। अभी देखते हैं RSI कब काम करेगा और कब काम नहीं करेगा। Let us find out. तो देखिए यहाँ पे मार्केट में इतना ज्यादा दो दिन से ट्रेंड नहीं है। RSI यहाँ पे दिखाया था ओवर सोल्ड, ज्यादा सेलिंग हो गया है। अभी मार्केट में बाइंग हो सकता है, मार्केट में बाइंग हुआ। यहाँ पे RSI दिखा ओवर बॉट, अभी थोड़ा सा सेलिंग हुआ। फिर से RSI दिखाता है ओवर सोल्ड, फिर से थोड़ा सा बाइंग हुआ। फिर से RSI दिखाता है ओवरबॉट, थोड़ा सा यहाँ पे सेलिंग हुआ। तो ऐसा जो साइडवेज मार्केट है यहाँ पे RSI काम करता है, नॉर्मल यूज ऑफ RSI जो है। अब हम देखते हैं कहाँ पे RSI काम नहीं करता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे RSI ने ओवरसोल्ड दिया है लेकिन मार्केट इसके बाद ऊपर नहीं गया। यहाँ पे भी RSI ने ओवरसोल्ड दिया है लेकिन मार्केट ऊपर नहीं गया। क्यों नहीं गया? क्योंकि तब मार्केट में ट्रेंड था। तो RSI का जो कॉमन यूज है वो है साइडवेज या फिर वोलाटाइल मार्केट में RSI प्रॉपर सिग्नल देता है, लेकिन अगर ट्रेंडिंग मार्केट हो तो RSI false signal देगा। तो फिर RSI का यूज करे क्यों ट्रेंडिंग मार्केट में? RSI आपको ट्रेंडिंग मार्केट में भी बचाएगा। कैसे बचाएगा? ये मार्केट ट्रेंडिंग है, अब आपको पता कैसे चलेगा कि यहाँ पे आपको सेलिंग नहीं करना है या फिर यहाँ पे आपको सेलिंग नहीं करना है, आपको वेट करना है RSI को कूल डाउन होने में। अभी पकड़ लो RSI का हम यूज नहीं कर रहे, आज का दिन प्राइस नीचे गैप डाउन ओपन किया। अब मुझे यहाँ पे बाई करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए, क्या करना चाहिए कैसे पता होगा? प्राइस तो डाउन ट्रेंड में है तो फिर सेलिंग का ही बनता है क्योंकि प्राइस डाउन ट्रेंड में है। अब पता कैसे चलेगा कि प्राइस ऑलरेडी इतनी कितना सोल्ड हो चुका है, क्योंकि ये प्राइस का मूवमेंट तो ज्यादा नहीं है बैंक निफ्टी में या हार्डली कुछ मूवमेंट है। तो फिर अगर हम लोग यहाँ पे सेल करते तो हमारा स्टॉप लॉस हिट होता। ये स्ट्रेंथ कैसे दिखाएगा कि प्राइस में कितना स्ट्रेंथ अभी तक बाकी है? ये स्ट्रेंथ देखने के लिए rsi चाहिए कि प्राइस में डाउन ट्रेंड का स्ट्रेंथ अभी तक बाकी है या फिर डाउन ट्रेंड का स्ट्रेंथ अभी थोड़ा सा कम हो चुका है। अभी चलिए rsi लगा लेते हैं और फाइंड आउट करते हैं। देखिए यहाँ पे rsi नीचे आ चुका है, rsi 30 के नीचे आ गया है। तो हमें पता चल रहा है कि rsi में स्ट्रेंथ इतना ज्यादा अभी तक बाकी नहीं है। तो फिर हम लोग वेट करेंगे कि ये ऊपर जाएगा, rsi भी थोड़ा सा ऊपर आएगा, rsi में स्ट्रेंथ मिलेगा, उसके बाद हम लोग सेलिंग कर सकते हैं। अगर ये क्रॉस करता तो हमारा अच्छा ट्रेंडिंग मार्केट रहता। तो फिर कभी भी बड़ा मूव कैप्चर करने के लिए प्राइस में स्ट्रेंथ आने देना है। प्राइस में स्ट्रेंथ रहेगा तभी बड़ा मूव आएगा, नहीं तो प्राइस साइडवेज रह जाएगा। तो फिर मैं प्रेफर तो करती हूँ indicators लगाने में, ये मुझे एक सपोर्ट देता है। आप बताइए कमेंट सेक्शन में आपको क्या लगता है, indicators Useful है या फिर नहीं। Happy trading, bye bye.